हैलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल फैशन पूजा तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही इजी ट्रिक लेके आई हूँ जिससे आप लोग घर बेठा ही ब्लाउस कटिंग सीख सकते हैं तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे तो फ्रेंड्स यह ब्लाउस का फ्रॉंट नेग बनने वाला है और यहां ऑलो को कोई भी डाउट नहीं रहने वाला है आप फेंट हम् cutting और stitching सीख सकते हैं वो भी perfect तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो है length ले लिया है 15 inch और उसके बाद जब length हम लोग ले लिया है अब हम shoulder लेंगे तो यह boat neck blouse होने वाला है इसलिए shoulder जो है मैंने बड़ा लिया है 7 inch लिया है इससे पहले भी मैंने बहुत बार बताया है कि जब भी boat neck होगा तब हमें shoulder extra लेनी है अब जहाँ shoulder का end होगा वहाँ से हमें जो है इसकी armhole लेनी है armhole मैंने 7 inch ले लिया है तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं कि 7 inch क्यों लिया है perfect measurement के साथ तो मुझे comment करें मैं यहाँ पूरी details में आप लोग को बताऊंगी इसके बाद जब armhole का end होता है वहाँ हमें chest लेना है chest का measurement मैंने इससे भी पहले वीडियो में बताए हैं आप लोग को कि कैसे लेना है तो यहाँ जो है chest हमें साड़े 10 inch रखना है देख सकते मैंने यहाँ mark किया है और जो है हमेशा waist जो है chest से half inch कम होगा मतलब वो 10 होना चाहिए अब यह जो है एक pleated blouse होने वाला है इसलिए आप हमेशा यह याद रखिएगा कि इसके side में यानि chest और waist में 1 inch extra रखे यह सिर्फ जो इसके front neck के लिए है back के लिए नहीं देखिए मैंने यह तो इसका real measurement है लेकिन मैंने एक inch बाद भी line draw की है अब इसको हम लोग इस तरह से मिला लेंगे और जो हमें length में भी half inch extra रखना है जो कि मैं अभी यहां रखना भूल गई हूँ देख सकते हागे बस उसके बाद जो हमें armhole को गोल शेप दे देना है इस तरह से इसके बाद जो हमें इसकी cutting कर लेनी है लेकिन friends मैंने कहा कि मैं भूल गई हूँ यहां half inch नीचे length में extra रखना तो अभी मुझे याद आया है पर कोई बात नहीं यह तो इसका अस्तर है हमें main fabric पे रखने सी होगा मैंने थोड़ा सा cut किया लेकिन बाकी हिस्सा जो इसलिए मैंने इसकी चौड़ाई जो है चार इंच रखी है क्योंकि मैंने बैक पार्ट में भी चार इंच ही रखा था इसके बाद देख सकते हमें लेंध जो है लेंध भी हमें कम लेनी है नॉर्मल जो नेक होता है उसमें हम लोग 5-6 लेते लेकिन बोटनेक में यह हम देदेना है तो देखिए बोटनेक हो चुका है रेडी अब जो है इसका में जो टफ पॉइंट है इसकी प्लीट तो बहुत किसी को कन्फूजन होता है कि प्लीट हमें कैसे रखने है कहां से हमें प्लीट बनानी है तो देखिए कि सबसे पहろे तो हमें ब्लाउज के वेस्ट बैमाप लेना है तो वेस्ट तो हमारा सारी 10 उसके बाल एक ढार ग्यारा थी तो हम्में पार्च के अंदर ही रखे इसके बाद देखिए सेवा में गले के साइड में भी जो है मेजिर में ले ले लेना है और इसका हाप हमें पॉइंट कर लेना है देख सकते हैं और एक तरीका है आप हर 2 inch, देख सकतें इस प्लीट से जो हम लोग उने 2 inch को रखा है देखिए ओपर और यहाँ पर हमें एक निशान बढ़ा न देख सकते हैं देख सकते हैं और यह जो प्लीट है फ्रेंड्स हमेशा आप लोग इसको याद रखेंगा यह ब्लाउस के चारो कोनों से होगा देखिए फिर हमें दो इंच फिर हम लोग ने मार्ग कर लिया है अब यह armhole के side से बनेगा एक देख सकते हैं पिर हमें फिर दो इंच का measurement ले लेना है और फिर जो है साइध के तरफ और एक pleat बनेगा टोटल चार प्लीट और वो भी चारों कोनों से आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसका लुक आएगा और जब यह बन जाएगा तो एक राउंड शेप में आ जाएगा तो इसलिए मैं यहां पर एक ड्रॉप करके आप लोग को दिखा दे रही हूं यह बस मैं आप लोग को समझाने के लिए ड्रॉप कर रही हूं कि एक राउंड शेप में आ जाएगा बाद में प्लीट कंप्लीट होने के बाद तो अब लोगों को यह भी कंफिशन होता है कि हम लोग कितने चौड़ी रखे प्लीट को तो देखे मैं आज यह भी आप लोग क प्लीट की और आप लोगों सबको पता है कि प्लीट हमें कैसे देनी है नीचे से चौड़ा होते हुए उपर पतला जैसे मैंने ड्रॉ किया है सेम वैसे है और सेम साइड वाला जो नेक के साथ है उसे भी हमें थोड़ा चौड़ा रखना है लेकिन जो आर्म होल वाला जो प चारो प्लीट जो है इस तरह से बनकर रेडी होगा और आप लोगों कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी बस आप लोगों को याद रखना है कि दो प्लीट आपे चौड़ी रखनी है और दो पतली तो मैंने नेक को भी हाँ कट कर लिया है और सेम जो है इसके बैक में भी हम ल स्लीट करेंगे तो सबसे पहले हम लोग कपड़े को चार फोल कर लेना है फिर ले लेनी है और देख सकते हैं लेंथ के जो हमें चिसकी चौड़ाई जो हमेशा जो आर्म होल रखा है उससे डेर इंच एक्स्टर लेनी है और आर्म होल का हाप यहां मैंने लिया है और इस तर स्लीट अब हम इसका हमेंजु इस नीचे के साइड में ही रहे है कं अ गungब देख सकते हैं इस सारा से introduction और देखे हमारा जो लेस एकदम पर्फेक्ट जगह पे है सेम झो को भी फैब्रिक पर बेठा कर लेंगे को देख सकते हैं कि अब जो पुपर फैब्रिक को बेठा कर सेट कर ले उसको स्टिच कर ले चारो तरफ से अब जो है मिसको प्लीट की स्टिचिंग करेंगे तो जैसे मैंने वहाँ पर ड्रॉ किया है सेम मैं वैसे ही स्टिच करूंगी देख सकते हैं यह हमारा साइड वाला प्लीट था मैं डवल स्टिच कर लेती हूं ताकि जल्दी ना खुल जाए फिर यह हमारा आर्म होल के साइड का जो है प्लीट है अब जो यह मीडिल वाला प्लीट है तो यह जो है बैक ओपन है यह बीच में कोई कट नहीं है तो हम एकदम जॉइंट से पूरे इस तरफ से उस तरफ तक मिला लेना है इस प्लीट को देख सकते हैं तो हमारा एक साइड का जो है प्लीट कम्प्लीट हो चुका है फ्रेंट्स जैसे मैंने कहा था देखिए एक राउंड टाइप का जो है एक कटोड़ी टाइप का शेप आ चुका है सेम जो हमें इसके दूसरे साइड में भी प्लीट बना लेनी है देख सकते हैं दोनों प्लीट हमारी कम्प्लीट हो चुकी है देखिए इतम राउंड शेप आ चुका है पहनने के बाद बहुत अच्छा फिटिंग्स होगा इसका देख सकते हैं अब हमें इसके नेक में पट्टी आट करनी है तो मैंने यहाँ पर गोल पट्टी कट किया है इसका अस्तर से देख सकते हैं और हमें इसके कपड़े के ऊपर बैठा कर स्टीच कर लेनी है देखिए कुछ इस तरह से और बस के साइड में कट लगा लेने हैं कट लगाने से हमारा कपड़ा नेक बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा देख सकते हैं अब इसका बैक पार्ट जो मैंने पहले रेडी कर लिया था देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर इसका बैक नेक है अगर आप लोगों ने वह वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पर क् कि किस तरह मैंने एक सिम्पल से ब्लाउस को इतना सुन्दर डिजाइनर बनाया है और आप लोग भी ऐसे देख कर बना सकते हैं तो यह इसका बैक पार्ट है जल्दी से जाईए और आई बटन पर क्लिक करके देख लिजिए और देखिए इसके साथ जो हमें इसका शोल्डर एड करना है तो हमेशा आप लोग शोल्डर को ऐसे एड करें कि पट्टी को सीधा रखकर बैक पार्ट के साथ इसको अटैच कर लिजिएगा ताकि फिनिशिंग अच्छी आएगी मैं हर वीडियो में हमेशा जो है शोल्डर को अटैच किजिएगा तो देखिए कुछ इस तरह से जो हो जाएगा सेम हमें दूसरा भी शोल्डर एड करना है और बस पट्टी को अंदर की तरफ रखकर उपर एक चाप स्लाइड लगा लेनी है देख सकते हैं अब हमें इसके उपर लेस एड करना है जैसे कि हम लोगों ने बैक में किया था सेम वैसे हमें इसके उपर लेस एट करना है और जहां भी आपको लगे की तो राउंड नेक है तो वहां आप छुड़ी छुड़ी प्लिट बना सकते हैं ताकि लेस जो है पूरी अच्छे तरह से सेट हो जाए इस पे और फिर से नीचे एक चाप स्लाई लगा दे लिए हमें देख सकते हैं अब जो हमें से कमर में पट्टी आड़ कर लेनी है और इसके उपर जो हमें चाप स्लाई लगानी है फ्रेंड अगर अब भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि हर रोज कुछ नया देखनी के लि देखिए मैंने यहां पर एक इंच करके रखकर साइड स्टीचिंग कर ली है दोनों ही साइड में देख सकते हैं इसका पूरा लुक देखिए अब हम लोग मेजर्मेंट कर लेंगे अगर आप लोग को एस से करके अगर लगे कि कम है या जादा है तो फिर आप स्टीच कर सक और फिर रहें के अस्तलर की ऊपर ही एक चापसली देनी है और फिर फोल करके में फैब्रिक के ऊपर चापसली लगा लेनी है और फिर हमें चार और तरब से इसको स्टीच करके कपट्य को जो है सेट कर लेना है देख सकते हैं अब जो हमें हाथ का जो भी हमारा जो मेजरमेंट है उसको रख कर जो हमें स्टीच कर लेनी है देख सकते हैं और इसके बाद जो हम इसे मेंन ब्लाउस के साथ इसको अटैच कर लेंगे तो हमेशा मैंने कहा है कि आप जोईन को दुनों के एक साथ रख कर बस राउंड राउंड जो है स्टीच करते जाएए हमारा हाथ एकदम परफिक्ट जो है सेथ हो जाएगा देख सकते हैं इस तरह हमें राउंड लाई करते जाना है तो फ्रेंड्स देखिए कि इसका पूरा फाइनल लुक है कितना सुन्दर लग रहा है इसका नेक देख सकते हैं यह बोटनेक है और लेस लगाने के बाद यह और भी जादा सुन्दर लग रहा है और साथ ही जो इसका चेस्ट का पार्ट दे सकते हैं जहां आम लोगों ने प्लीट बनाई थी तो यह कितना सुन्दर एक राउंड शेप में आ चुका है जैसे लग रहा है कि यह अटैच हुई है तो देखिए इसका पूरा लुक और आप लोग जो है अपने सिंपल ब्लाउस को इस तरह घर बैठे ही डिसाइन कर सकते हैं और जो है अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दे और इसे जो है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेर जरूर करे क्योंकि मैं रोज कुछ नया लेके आती हूँ फ्रेंड्स सारे पाच बज़े देखना मत भूलिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ कल सारे पाच बज़े ठैक्ट